नमस्कार फ्रेंट स्वागत आपका चार कुकिंग में आज मैं आपके साथ सेर करूंगा एकदम इजी रेशिपी और एकदम सिंपल जो बनाएंगे बगर लसुन प्याज के दही वाले दम आलो तो चलिए बनाना सुरू करते तो हमने 300 ग्राम आलो ले लिया है देख सकते हैं क तो हमने एक शिट्टी देखे और छिल लिया है तो हमने कांटक चमज लिया इसकी मदद से दो तीन साइड से ऐसे टोस देंगे ताकि अंदर तक मसाला जा सके अपना आराम से सभी को यही परकार से कर लेंगे तो आलो ज्यादा बड़े नहीं लेने का है यहीं मीडियम साइज की आलो लेने का है तो अभी सबसे पहले आलो को फ्राइब कर लेंगे अमने पेन में तेल रख दिया गरम करने के लिए तेल को गरम होने देंगे पहले तेल गरम हो गया भी आलू फ्राइए कर लेंगे सबसे पहले अच्छे से गॉल्डन ब्राउन करके ले लेंगे आलो को अराम से चलाते रहना है आप देख सकते हैं आलो अच्छे से फ्राइ हो चुक है सोनेरी कलर आच चुक है तो अभी गेस बंद कर देंगे तो हमारे आलो फ्राइ हो चुक है भी निकल लेंगे पुलेट में निकल लेंगे आलू थोड़ा ठंडा होने तक तब तक मसला तायर कर लेते हैं हमने ये दस फ्रेश वाल लाल मिर्ची लिए इसका डंटल निकाल देंगे ये तरीके से मिर्ची को काट लेंगे बारिक मिर्ची को हमने काट लिया आप देख सकते हैं मैंने फ्रेश वाल मिर्ची लिया आप चाहिए तो शुका लाल मिर्ची भी ले सकते हैं 10-15 मिनट गरम पानी बिगा कि भी यूज कर सकते हैं मिर्ची भी मिक्सर के जार में डाल देंगे और बारिक पेश्ट बना लेंगे इसका तोड़ सा पानी में डाल लेंगे ताकि पिसने में आसन हो जाए भी डखन लगा लेंगे और बारिक एकदम पेश्ट तायर करेंगे मिर्ची चेक कर लेते हैं यह देख सकते हैं आप कितना अच्छा कल राया है तो अभी दही का मसला तायर कर लेंगे सबसे पहले मैंने कांस का बोल लिया है इसमें 200 ग्राम दही एड़ करेंगे एक दम फरेश्ट दही है यह जो आमने पिसा और मिर्ची एड़ कर देंगे पहले नमक डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के इसाब से डालिए तोड़ा साल्थे डाल देंगे अल दनिया पाउडर डाल देंगे चोटा व देंगे नहीं अब देक्स देया हमारे फिटके बिल्कुल तैयर है तो इसका तड़का तायर करते हैं हमने शेम कड़ाई लिया है तो इसमें दो चमज तेल डाल देंगे एक चमज जीरा डाल देंगे पहले आदा चमज अजवान डालेंगे तोड़ा सहिंग डाल देंगे दो तेज पत्ता दो सुपके अखी लाल मिर्च जीए वह भी डाल देंगे तोड़के 30 शेकंड तक अच्छे से पका लेंगे पहले एक चमज डालेंगे कश्मी लाल मिर्च ताकि इसे कदर बहुत अच्छा था तिक्का नहीं बिलकुल भी अब हमने जो मसाला तैयार किया हो एड कर देंगे अपने कंट्यून चलाते रहेना है ताकि दही फटे नहीं तो दो मिनिट कंट्यून चलाते रहेंगे आप देख सकते हैं दई बिलकुल भी नहीं फटी है अपने देखिए जिसमें हमने मसाला ताहर किया वो बरतन का पानी हो भी तोड़ा डाल देंगे अभी दो मिनिट डखन लगा कि पका लेंगे अच्छे से दो मिन्ट होगा एक बार चेक कर लेंगे आदा चमस गरम मसल के डाल देंगे अब यालो एड़ कर देंगे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब हमने बार चेक कर लेंगे बार याइणा कर लेसे जादेंगे उट्चेक आप ड़कर लेंगे पास चेंसरे मिक्स कर लिएए थोड़ा सा गुड़ लिया मैंने वो डाल देंगे ताकि टेस्ट और भी अच्छा हो जाए कटा मिटर टेस्ट हो जाएगा लगा के दो मिनिट और पका लेंगे दो मिनिट हो गया चेक कर लेंगे आप देख सकते हैं तेल बिलकर अलग हो गया हमारे दम आलू बनके भी एकदम तयार है यह बगर लसुन प्याज की सब्जी है रेशी पे अच्छे लगी तो शेयर कमेंट लाइक जरूर करना तोड़ा अरा धनिया डाल देंगे उपर से एक बार चला लेंगे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रहे हैं को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन जरूर दबाना था कि नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले दो बिल के बिलकुल तयार है तो भी आपको मिले निकल लेंगे तोड़ा सारा दनिया डाल देंगे फिर मिलेंगे एक नए रेसिपि के साथ तब तक बनाईए खाईए और इंजोई केजिए टेंक्यू पिर मिलेंगे खाईए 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 देंक्याओ आईए बनाईए नेगे देंक्या खाईए देशपिके साथ जान दाएए खाईए युछ एवफिंदाए खाईए ट।